डेटा माइनिंग होती है, अगर आप इंट्रोडक्शन की बात करें तो डेटा माइनिंग एक पैटर्न को आइडेंटिफाई करने के लिए यूजफुल डेटा है बिजनेस के लिए। ये बड़े डेटाबेस के लिए यूजफुल आता है, उपयोगी आता है। ये सूचनाओं को छुपा सकता है, ये डेटा कैटेगरी को डिफाइन कर सकता है, ये मैथमेटिकल एल्गोरिथम का उपयोग ले सकता है। तो डेटा माइनिंग के बारे में क्या-क्या बातें आप याद रखेंगे कि ये बड़े डेटाबेस में यूज में आता है, ये हिडन इंफॉर्मेशन रखता है और ये डेटा कैटेगरी में यूज आता है। Data mining is also called knowledge discovery of data, मतलब डेटा का नॉलेज डिस्कवरी अगर बोला जाए तो वो हमारा डेटा माइनिंग है। Data mining use for processing of organisation, it use business data, ये डेटा के बिजनेस को यूज करता है, बिजनेस डेटा को यूज करता है। और इट है वेब माइनिंग और टेक्स्ट माइनिंग, मतलब वेब माइनिंग और टेक्स्ट माइनिंग की भी उसमें फैसिलिटी आपके पाई जाती है। अब अगर हम लोग आगे बात करते हैं तो ये क्या कह रहा है, ये आपको कह रहा है कि अगर हम लोग आगे डिस्कस करें तो क्या बातें हैं जो आपको हमेशा डेटा माइनिंग में याद रखनी है। सबसे पहली बात, डेटा माइनिंग के क्या-क्या हमारे टास्क होते हैं ये आप जरूर ध्यान रखेंगे, और इसमें क्या-क्या कैटेगरी है उसमें भी टास्क के लिए भी आप पहले क्या बताएंगे, उसकी कैटेगरी के बारे में बताएंगे। तो कैटेगरी में डिस्क्रिप्टिव हो गया और क्लासिफिकेशन और प्रिडिक्शन हो गया। डिस्क्रिप्शन का मतलब इट है following property, class concept, description, mining of frequent pattern, mining of association, mining of correlation, mining of cluster. मतलब वापस से सुनिएगा, उसका डिस्क्रिप्शन क्या है, पैटर्न कितनी बार आपके आ रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं, उसका एसोसिएशन क्या है, ये सब चीजें उसके अंदर आपके शामिल हो जाएगी। कोरिलेशन भी उसमें शामिल होगा, क्लस्टर भी उसमें शामिल होगा। चलिए आगे बात करते हैं, आखिर टास्क इसके डेटा माइनिंग के क्या है। ये कह रहा है कि डेटा जो है वो क्लास से संबंधित होती है, डेटा जो है वो ऑफ एनी कंपनी, किसी भी क्लास या डेटा ऑफ कस्टमर से रिलेटेड हो सकती है। इसे दो मेथड होते हैं, एक तो डेटा कैरेक्टराइजेशन होता है, ये डेटा की समरी देता है, और ये एक तरह से टारगेट क्लास भी कहलाती है। दूसरा जो है वो डेटा डिस्क्रिमिनेशन है। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या होता है? डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है कि ये जो है ये रिलेटेड होता है मैपिंग से, क्लासिफिकेशन से। फिर मैपिंग ऑफ फ्रीक्वेंट पैटर्न होता है, फ्रीक्वेंट आइटम सेट होता है। ये कहता है कि ऐसा आइटम जो फ्रिक्वेंटली यूज्ड हो रहा है, जो बार बार यूज में आ रहा है, जैसे दूध है, मिल्क है, वो बार बार हमारे घरों में यूज आता है, तो ये क्या है? Frequent item set. Frequent subsequence क्या होता है? मतलब it's so another item related with previous item, मतलब एक से जुड़ा हुआ जब दूसरा आइटम हम लेके आते हैं, जैसे एसी ला रहे हैं तो आपको वोल्टेज की जरूरत पड़ेगी। इसी तरह से फ्रीक्वेंट सब स्ट्रक्चर मतलब होता है it refer some types of items.
मतलब ये रेफर करता है आपके विभिन्न प्रकार के आइटम को। अब पहला जो थर्ड जो पॉइंट है वो मिनिमाइजेशन ऑफ एसोसिएशन। ये क्या है? एसोसिएशन। ये कह रहा है कि रिटेल सेल है आपके पास, ये आइटम परसेंटेज लेता है, एसोसिएट करता है उसके साथ में, मतलब उस आइटम के साथ में, और कितने आइटम आपके जुड़े हुए हैं। माइनिंग क्या है कोरिलेशन का? ये कहता है कि दो आइटम होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव दो हो सकते हैं, और ये मजा आएगा कि ये जो भी हमारा क्लस्टर है, थोड़ा साइज छोटा कर लेता हूं मैं, कि ये माइनिंग ऑफ कोरिलेशन नेगेटिव हो गया, और इसने बताया कि माइनिंग ऑफ क्लस्टर में पहला डेटा माइनिंग में स्टार्टिंग हो गया, क्लासिफिकेशन प्रेडिक्शन हो गया। क्लासिफिकेशन और प्रेडिक्शन की अगर बात करी जाए तो कहते हैं कि it is a process which can describe data class and concept. जो डेटा क्लास और कंसेप्ट को जो डिस्क्राइब करता है वो हमारे इसमें यूज में आता है, यह एनालिसिस में यूज में आता है, डेटा ट्रेनिंग देने में काम में आता है। इसे निम्न फॉर्म होते हैं इफ और then rule, मतलब इफ और then rule का ये यूज करता है, अगर ये होगा तो ये काम करेगा, अदरवाइज जो है वो काम करेगा। इसी तरह से डिसीजन ट्री भी होता है। डिसीजन ट्री के अंदर ये आपके ट्री का डिसीजन लेता है कि भाई कैसे उसका एक्सपर्ट सिस्टम में यूज में आता है, मैथमेटिकल फार्मूले उसमें यूज लिए जाते हैं, और इसके अलावा न्यूरल नेटवर्किंग का भी यूज लिया जाता है। तो ये क्या हो रहा है, ये स्टेप्स है इसके, अब अपने दोहराएंगे, छोटा सा ही मैटर है। तो ये कह रहा है कि इट है फॉलोइंग फंक्शन। सबसे पहले classification, it describe class C, class and object. मतलब क्या क्लासिफिकेशन में क्या चीज शामिल कर रहे हैं आप, क्लास और ऑब्जेक्ट को शामिल कर रहे हैं। प्रिडिक्शन मतलब इट प्रिडिक्ट मिसिंग डेटा, ये मिसिंग डेटा को प्रिडिक्ट कर लेता है, भाई ये डेटा आपका मिस हो चुका है। इसी तरह से outers analysis, it define general behaviour और मॉडल, ये जनरल बिहेवियर और मॉडल को भी क्या करता है, डिस्क्राइब करता है। तो क्या हो रहा है, प्रिडिक्शन कर रहा है मिसिंग डेटा के बारे में, आउटर एनालिसिस कर रहा है, उसका डिफाइन कर रहा है जनरल बिहेवियर के बारे में, इवैल्यूएशन कर रहा है एनालिसिस का, और फिर नेक्स्ट चीज डेटा माइनिंग और टास्क जो है प्रिमिटिव। कहता है कि in this we specify data mining query work as a in fact. उसके बाद in it use data mining query, ये डेटा माइनिंग क्वेरी का यूज कर रहा है, इसके टास्क है ये, आप ढंग से सुनिएगा कि ये इसके क्या है, टास्क है। It search according to knowledge, ये नॉलेज के अकॉर्डिंग सर्च कर रहा है, और इसमें क्या क्या चीजें शामिल है, कैरेक्टराइजेशन है, एसोसिएशन है, क्लासिफिकेशन है, प्रिडिक्शन है, क्लस्टरिंग है, और आउटर एनालिसिस है, इवैल्यूएशन एनालिसिस है।
इसी तरीके से इसमें ये विजुअल पैटर्न पाए जाते हैं, इसमें रूल्स शामिल होते हैं, टेबल शामिल होती है, चार्ट शामिल होते हैं और ग्राफ है और डिसीजन ट्री इसके अंदर क्या होते हैं, शामिल रहते हैं। तो ढंग से ध्यान रखिएगा, वापस से दोहरा के देखें, आपके रूल्स हो गए, आपके टेबल्स हो गई, चार्ट हो गई, ग्राफ हो गया और डिसीजन ट्री हो गई। तो ये सब चीजें आपकी क्या रहती है इसके अंदर आपके शामिल रहती है। अब कह रहा है how can use describe data as a steps of knowledge discovery process. आखिर नॉलेज डिस्कवरी प्रोसेस है, इसका क्या यूज है? नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, चार मार्क्स का भी आता है पेपर में। अभी कहता है कि डेटा माइनिंग एक आवश्यक भाग था, आवश्यक स्टेप्स था किसी भी प्रोसेस के लिए। अब आपने क्या किया, इसमें ये स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले डेटा को क्लीन करेंगे, डेटा को क्लीन करेंगे तो वो साफ हो जाएगा, उसको इजीली हम लोग रिमूव कर सकते हैं, उसमें से नॉइज को हम लोग हटा सकते हैं। इसके अलावा आप जो इनकंसिस्टेंट डेटा है उसको भी आप लोग क्या कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो। डेटा इंटीग्रेशन भी इसके अंदर पाया जाता है। इट कंटेन डेटा इंटीग्रेशन. देखो डेटा क्लीनिंग आपका हो गया, डेटा इंटीग्रेशन में आप जो है मल्टीपल डेटा सोर्स का उपयोग लेते हो। इसी तरह से डेटा सिलेक्शन भी होता है, उसमें आप क्या करते हो, एनालिसिस करते हो कि कौन सा टास्क किस काम के लिए यूज में आएगा। तो डेटा को क्लीन करना होगा, डेटा का पता करना पड़ेगा कि उसके सोर्स क्या क्या है, डेटा का सिलेक्शन करना पड़ेगा, और उसके बाद में नेक्स्ट है डेटा ट्रांसफॉर्मेशन। उसके अकॉर्डिंग हम डेटा को क्या कर देंगे, ट्रांसफॉर्म कर देंगे, बदल देंगे। फिर नेक्स्ट है डेटा माइनिंग क्या होती है, it select data pattern and evaluation, मतलब डेटा पैटर्न और इवैल्यूएशन इन दोनों को मिलाकर ये किया जाता है। नॉलेज प्रेजेंटेशन क्या होता है, इट रिप्रेजेंट द नॉलेज, ये नॉलेज को रिप्रेजेंट करता है। एक डायग्राम अपने देख लेते हैं, देखिए कैसे आपने पैटर्न बनाया, उसमें से आपने नॉलेज को सेलेक्ट किया, जो कि एक्सपर्ट सिस्टम जो है वो उसको यूज कर रहा है। तो बढ़िया सा डायग्राम बना के आप उसको समझा सकते हैं। डेटा क्या है, work as a business, business की तरह काम करता है। It give automatic summary of data, data की ऑटोमेटिक समरी आ जाती है, आपको अलग सा सोचने की इसके लिए जरूरत नहीं है। ये इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है, डिस्कवर करता है रो डेटा को। केडीडी क्या है, केडीडी होता है कि एक इंटरेक्टिव प्रोसेस है, इट कैन डू माइनिंग, मतलब यही माइनिंग करने का क्या करता है, काम करता है। It give different types of result, ये अलग-अलग प्रकार के रिजल्ट को क्या लेता है, उपयोग लेता है। पहली जो चीज वो यही है कि ये कंप्लीट करता है कंज्यूमर की डिमांड क्या है, उसके रिटेल में क्या है और फाइनेंशियली क्या है। फिर कहता है कि इट सेटिस्फाई कस्टमर, कस्टमर को बुलाएगा, उसको क्या कर देगा, सेटिस्फाई कर देगा। इट कैन डेवलप प्रोडक्ट और प्रमोशन, प्रोडक्ट भी शामिल होते हैं, उसके प्रमोशन भी इसके अंदर क्या होते हैं, शामिल होते हैं। तो अब ये क्या है, सबसे पहले डेटा आपका running and health care. ये कहता है कि आप डेटा में हेल्थ केयर को इंक्रीज कर सकते हैं, अच्छी से अच्छी प्रैक्टिस जो है आप कम कॉस्ट में कर सकते हैं। और ये कह रहा है कि ये बास्केट और मार्केट एनालिसिस का क्या कर रहा है, यूज ले रहा है। अब पहले वाला जो हेल्थ केयर में कैसे यूज में आता है, आपने सुना ही होगा कि पेशेंट होता है उसके बारे में जानकारी वो रख लेता है, नेक्स्ट टाइम वैसा ही मिलता जुलता आता है तो वो सूचना आपको प्रोवाइड जो है करवा देता है। तो ये क्या है, ये बास्केट का यूज करना और मार्केट का एनालिसिस करना। तो इसमें मॉड्यूलिटी मेथड होता है, if we buy specific group of product then it is, कौन सा मेथड है, मोल्डिंग मेथड है। If we buy a specific group of product then use can, you can like other groups of product also. तो आप दूसरे प्रोडक्ट को भी सेलेक्ट करना शुरू कर देते हैं जब आप खुद के प्रोडक्ट पे काम कर चुके हैं, तो यही इसका तरीका होता है। इतना डेटा माइनिंग इन एजुकेशन में भी यूज आती है, स्टैंडर्ड डिटेल रखी जाती है, उसका बिहेवियर क्या है, उसके मार्क्स क्या है, वो कैसे डिसीजन ले रहा है। डेटा माइनिंग इन मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों में भी अपन को जरूरत पड़ती है, अभी कॉम्प्लेक्स नंबर है कैसे काम करेगा, सी आर एन क्या होता है, कस्टमर रिलेशनशिप स्किप मैनेजमेंट का यूज करता है। We can increase number of customer, customer भी हम लोग इंक्रीज कर सकते हैं, इसमें डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं, एनालिसिस कर सकते हैं। उसके अलावा data mining in lie detection, data mining को हमें लाई डिटेक्शन में भी यूज करना पड़ता है, तो चेक कर लेता है कि क्या सही है क्या गलत है। तो ये इसका डिटर्मिनेशन है। और लास्ट है data mining in financial banking, तो ये चेक करता है अमाउंट ऑफ डेटा को और आल्सो केयर करता है ट्रांजेक्शन के बारे में। तो ये आपके वहाँ से यहाँ तक ये आपका मैटर हुआ है। अगली बार ये सेम ही मैटर होगा, लेकिन टाइमिंग जो है वो आप याद रखिएगा, टाइमिंग हम लोग चेंज करेंगे। आप एक बार ग्रुप में देख ले क्या डाला है। ओके।